17 जनवरी को इंदौर के जूनी इंदौर थाना क्षेत्र की सिंधी कॉलोनी में महिला के साथ हुई चैन स्नैचिंग की वारदात का खुलासा आज इंदौर पुलिस ने कर दिया है। दरअसल चैन स्नैचिंग की वारदात सीसीटीवी कैमरों में कैद हो गई थी, जिसमें साफ दिख रहा है कि महिला ने बड़ी बहादुरी से आरोपी का सामना भी किया था, लेकिन बाइक सवार आरोपी अंततः कामयाब हो गया था। जूनी इंदौर थाना क्षेत्र की सिंधी कॉलोनी में हुई लूट की वारदात का पुलिस ने पर्दाफाश करते हुए एक आरोपी को खंडवा से गिरफ्तार कर उससे लूटी हुई चेन बरामद की। दरअसल घटना के बाद जब पुलिस ने आरोपी की खोज शुरू की तो पुलिस को कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा। पुलिस ने क्षेत्र के करीब डेढ़ सौ सीसीटीवी कैमरे खंगाले तो पता चला कि बदमाश ने जिस बाइक पर सवार होकर वारदात को अंजाम दिया है उस बाइक पर कोई नंबर नहीं है, जिसके बाद बाइक पर लगे मार्क के निशान से पुलिस ने एक पेट्रोल पंप पर आरोपी की पहचान की, जिसके बाद पुलिस को जानकारी लगी कि आरोपी आजाद नगर थाना क्षेत्र का रहने वाला है और अकील उसका नाम है और वो पहले भी आपराधिक वारदातों के चलते जेल की हवा खा चुका है।
जनता के सहयोग से पुलिस ने एक मुहिम चलाकर काफ़ी सारे सीसीटीवी कैमरेज जो है लगाए गए हैं और जनता ने बहुत भरपूर सहयोग दिया है, जिसका बड़ा फ़ायदा मिलता है वारदातों में। बहुत लंबी मेहनत पुलिस के द्वारा लगातार की, लगभग डेढ़ सौ कैमरों की फुटेज खंगाली गई। इसमें जो है लगातार देखने पे आरोपी की एक जगह गाड़ी ट्रेस हुई, हालांकि नंबर नहीं था उसका गाड़ी का, लेकिन गाड़ी आइडेंटिफाइड हुई। एक पेट्रोल पंप पर उसका गाड़ी का मेक मॉडल आइडेंटिफाइड हुआ और एक गाड़ी में एक छोटा सा डेंट कह सकते हैं हम उसका, ऐसा एक मार्क उसमें आइडेंटिफाइड हुआ, जिसके आधार पर पुलिस ने ह्यूमन इंटेलिजेंस नेटवर्क को टटोलना शुरू किया। तो उसके आधार पर पता चला कि ये बदमाश आज़ाद नगर का है, अकील इसका नाम है और इसके द्वारा जो है ये मोटरसाइकिल लेके अभी घूम रहा है। और लेटर ऑन पता चला कि मोटरसाइकिल भी चोरी हुई थी, ओमनी पेट्रोल पंप से एक दिन चोरी हुई थी मोटरसाइकिल। तो पुलिस ने घेर के फिर इसका पीछा किया। ये आरोपी खंडवा फरार हो गया था, खंडवा से पुलिस इसको पकड़ के लाई। पूछताछ की गई तो इसने जुर्म स्वीकार किया और जो चैन थी उसका टुकड़ा इससे बरामद कर लिया गया है और जो मोटरसाइकिल ओमनी पेट्रोल पंप से चोरी हुई थी उसकी एफआईआर है और वो भी बरामद हुई है। इसमें मुख्य ये है कि आरोपी का पुराना रिकॉर्ड भी है। अन्नपूर्णा थाने से तीन सौ चौरानवे के अपराध में ये पहले बंद हो चुका है, एक तीन सौ चार का अपराध ही लग चुका है इसके ऊपर, इसके किसी साथी की मृत्यु के संबंध में। और इसके जो है अभी घटना के कुछ दिन पहले ही ये छूट के आया था। आर्म्स एक्ट में जूनी इंदौर थाना के द्वारा इसको बंद किया गया था, जिसमें लगभग तीन महीने जेल में रहा था।
बदमाश अकील के खिलाफ अन्नपूर्णा थाना और जूनी इंदौर में अलग अलग धाराओं के प्रकरण दर्ज हुए थे। आरोपी नशे का आदी है और नशे की लत को पूरा करने के लिए इस तरह की वारदातों को अंजाम देता था। पुलिस अन्य वारदातों के मामले में पूछताछ करने में जुटी है। इंदौर से Mradubhashi के लिए चंकी बाजपेयी की रिपोर्ट। वीडियो को लाइक और शेयर करें। Mradubhashi से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।